हेलो स्टूडेंट्स, आज हम सब्जेक्ट सिंटेक्स में subject verb agreement पढ़ेंगे। इसके पहले मैंने फोर या सिक्स वीडियो अपलोड कर दिए हैं चैनल पर subject verb agreement से रिलेटेड। जो भी इम्पोर्टेंट बनते हैं सारे मैंने पढ़ा दिए हैं, six video I think upload कर दिए हैं चैनल पर। अगर आपने अभी तक नहीं देखे हैं subject verb agreement के videos तो आप जाके चैनल के प्लेलिस्ट में चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। आज हम subject verb agreement की सातवीं वीडियो लेके आए हैं, इसमें भी हम कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स पढ़ेंगे। ओके, ये सारे ही रूल्स आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जितने भी रूल्स हम पढ़ रहे हैं subject verb agreement syntax में। सिंटेक्स में सबसे पहले हम subject verb agreement पढ़ रहे हैं। सो लेट्स बिगिन। तो रूल नंबर थर्टी थ्री तक हम कवर कर लिए थे। थर्टी थ्री में हमने ऑल ऑल सब ऑल का यूज़ कहाँ होता है, एनी का, नन का, नन ऑफ का, ये सारे यूज़ हम रूल नंबर थर्टी थ्री में पढ़ लिए थे। अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। आज हम थर्टी फोर से देखेंगे। नीचे दिए गए टेबल को ध्यान से पढ़ें। यहाँ पे कुछ टेबल दिए हुए हैं, इसको ध्यान से हमको देखना है। वर्ड्स हैं नाउन्स एंड प्रोनाउंस और इसके वर्ब रखे गए हैं, कैसे वर्ब्स आते हैं। अगर आपके नो आ रहे हैं, नो, तो नो के साथ आप क्या यूज़ करेंगे, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा नो के साथ, और इसके साथ वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। अभी इस, इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे, एग्जाम्पल भी है, एग्जाम्पल के थ्रू आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे बस स्ट्रक्चर दिया हुआ है, इस स्ट्रक्चर को आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा, एक दो तीन मरतबा पढ़ लीजिएगा, आपको ज़रूर याद हो जाएगा। क्योंकि ये स्ट्रक्चर है तो लर्न करना ही होगा, इसका कोई ट्रिक नहीं है। ट्रिक बस यही है कि नो आप याद, नो को याद रखिएगा। नो के बाद आपका क्या आता है, नो एक डिटर्मिनर है, सॉरी नो एक क्या है, एडजेक्टिव है। और यहाँ पे हमको क्या करना है, नो के बाद आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आता है और वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर वर्ब आती है। नो के बाद आपका सिंगुलर काउंटेबल नाउन भी आता है, मतलब एक अनकाउंटेबल नाउन आता है नो के बाद, जैसे आपका मनी हो गया, मिल्क हो गया। ओके, नो के बाद आपका इस टाइप का भी नाउन आएगा, अनकाउंटेबल नाउन। और नो के बाद आपका, वन मिनट, नो के बाद आपका सिंगुलर काउंटेबल नाउन भी आ सकता है, जैसे आपका सिंगुलर काउंटेबल नाउन जैसे बॉय हो गया, गर्ल हो गया, ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। ओके, तो इसके साथ भी हम क्या लगाएंगे, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे। अब नो के बाद आपका प्लूरल काउंटेबल नाउन भी आ सकता है, तो प्लूरल वर्ब आएगा। नो के बाद जैसे आपका स्टूडेंट्स हो गया, स्टूडेंट्स ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है, और गर्ल्स हो गया, बॉयज़ हो गया, ये सारे प्लूरल काउंटेबल नाउन है। तो इनके बाद हमको क्या लगाना है, प्लूरल वर्ब लगाना है। ओके, आगे देखेंगे, ये स्ट्रक्चर है, इसको आप लोग ज़रूर अपने डायरी में, नोट्स में नोट्स में ज़रूर लिख लीजिएगा। लिटिल हो गया, आ लिटिल हो गया, दा लिटिल हो गया, इसके बाद आपका क्या आता है, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आते हैं और सिंगुलर वर्ब आते हैं। इसके साथ एक और चीज़ जोड़ लीजिए, much. Okay, little, a little, the little और मच। यहाँ पे हालांकि दिया हुआ है, फिर भी यहाँ पे देख लीजिएगा, little, a little, the little के बाद आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आता है और उसके साथ वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर। ऑब्वियसली जब सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन रहेगा तो जैसे मनी हो गया, मनी के साथ हम क्या लगाते हैं, सिंगुलर अनकाउंटेबल मतलब सिंगुलर वर्ब ही लगाते हैं। तो यहाँ पे वही चीज़ कह रहा है कि लिटिल, लिटिल, द लिटिल या मच हो गया तो सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन लगेगा और उसके साथ वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। ओके, एक मिनट, अब हम देखेंगे लिटिल ऑफ, यहाँ पे क्या कह रहा है, little of, the little, a little of, the little of, इसके साथ हम क्या लगाएंगे, वन मिनट, एक मिनट। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, लिटिल ऑफ हो गया, अ लिटिल ऑफ हो गया, द लिटिल ऑफ हो गया, इसके साथ भी हम क्या लगाएंगे, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा और इसके साथ सिंगुलर वर्ब आएगा। मतलब चाहे लिटिल हो या इसके साथ ऑफ लग गया हो, बस इतना ध्यान दीजिएगा कि लिटिल आ गया और उसके साथ ऑफ लग गया, दोनों के साथ सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा और सिंगुलर वर्ब आएंगे। Little of, a little of, the little of, वही चीज़ यहाँ पे बताया है। यहाँ पे कह रहा है लिटिल ऑफ हो गया, अ लिटिल ऑफ हो गया, द लिटिल ऑफ हो गया, तो इसके साथ हमको क्या करना है, इसके साथ आपका इट आएगा, दिस आएगा, दैट आएगा, उसके बाद एवरीथिंग, तो इसके साथ भी हमको क्या लगाना है, सिंगुलर वर्ब लगाना है। अभी हम इसको समझेंगे, ठीक है, अभी हम इसको समझेंगे एग्जाम्पल के थ्रू, तो आपको समझ में आ जाएगा कि आ लिटिल ऑफ हो, इसके बाद आपका जो सब्जेक्ट आएगा, चाहे इट हो, चाहे दिस हो या फिर दैट हो, उसके बाद आपका कुछ भी आता है तो तब भी हम क्या लगाएंगे, सिंगुलर वर्ब लगाएंगे। ओके, जैसे a little of it were described, जैसे a little of it it, एक मिनट, इसका एग्जाम्पल ही ले लेते हैं थोड़ा सा हम, वन मिनट, इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं किसका, इसका। जैसे हमने लिख दिया a little, a little of it, यहाँ पे डैश कर दे रहे हैं, डिस्क्राइब्ड, डिस्क्राइब्ड। अब यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, तो आ लिटिल ऑफ हो गया, इसके बाद आपका जो सब्जेक्ट रखा गया है इट है, अब इट की जगह पे दिस भी आ सकता है, दैट भी आ सकता है, एवरीथिंग यहाँ पे आ सकता है। तब हम यहाँ पे अपनी वर्ब क्या रखेंगे, सिंगुलर वर्ब रखेंगे, है ना। यहाँ पे कहा ना सिंगुलर, तब यहाँ पे हम क्या रखेंगे, वॉज रखेंगे। बट यहाँ पे क्या आ जाएगा, वर आ जाएगा, लेकिन आपको क्या रखना है, वॉज रखना है। ओके, आगे बढ़ते हैं।
मच हो गया, नॉट मच हो गया, इसके साथ भी आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा और सिंगुलर वर्ब। हम जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं, उसके बाद इन इसका एग्जाम्पल देखेंगे। मच ऑफ हो गया या नॉट मच ऑफ हो गया, इसके बाद भी आपका कैसा नाउन आएगा, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा और वर्ब कैसी रहेगी, सिंगुलर वर्ब रहेगी। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वन थर्ड ऑफ हो गया, टू थर्ड्स ऑफ हो गया, थ्री फोर्थ ऑफ हो गया, द रेस्ट ऑफ हो गया, अ क्वार्टर ऑफ हो गया, पार्ट ऑफ हो गया, टेन परसेंट ऑफ हो गया, ट्वेंटी परसेंट ऑफ हो गया, थर्टी परसेंट ऑफ हो गया। इन सभी के बाद हमको क्या लगाना है, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आता है। वन थर्ड ऑफ हो गया या टू थर्ड ऑफ हो गया, जैसे हमने बोल दिया one third of the milk, तो वन, वन मिनट, जैसे हमने बोल दिया ये कैसे आ सकता है, one third of, one third of milk, of the milk, of the milk, dash कर दिए यहाँ पे, ओके, यहाँ पे डैश कर दिया। अब यहाँ पे हमको लगाना है, यहाँ पे कुछ भी हम कर सकते हैं, फुल स्टॉप। हमको यहाँ पे वर्ब से मतलब है, तो वन थर्ड ऑफ द, तो यहाँ पे क्या आया है, अभी क्या बताया कि वन थर्ड ऑफ के बाद क्या आएगा, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा। तो मिल्क क्या है, देखिए वन थर्ड ऑफ के बाद क्या आया है, मिल्क आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आया, तो इसके साथ वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। ओके, तो इन सभी के बाद हमको क्या लगाना है, singular uncountable noun, singular verb. ये सब आपको लर्न करना है। वन थर्ड ऑफ हो गया, two thirds, three fourths of the rest, a quarter, वो पूरा ही वही चीज़ है, ten percent off, twenty percent off, thirty percent. इसके बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन आते हैं, और जब प्लूरल काउंटेबल नाउन आ गए हैं तो आपको यहाँ पे क्या लगाना है, प्लूरल वर्ब लगाना है। सिंपली ध्यान दीजिएगा कि वन थर्ड ऑफ हो गया, टू थर्ड्स ऑफ हो गया, इसके साथ सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आते हैं भी हैं और प्लूरल काउंटेबल नाउन भी आते हैं, दोनों आते हैं, सिंगुलर नाउन भी आते हैं, प्लूरल नाउन भी आते हैं, और उसी के अकॉर्डिंग हम अपनी वर्ब रखेंगे। प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब रखेंगे, सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब रखेंगे। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट रूल क्या है, मोस्ट हो गया, मोस्ट ऑफ हो गया, सम हो गया, सम ऑफ हो गया, हाफ हो गया, हाफ ऑफ हो गया, एनफ हो गया, एनफ ऑफ हो गया, नॉट एनफ ऑफ हो गया, प्लेंटी ऑफ हो गया, अ लॉट ऑफ, ये इंपॉर्टेंट है, अ लॉट ऑफ हो गया, लॉट्स ऑफ हो गया। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसमें क्या है, most, most of, some, some of. अब आपका हाफ, हाफ ऑफ भी ये इंपॉर्टेंट है, प्लेंटी ऑफ है, लॉट ऑफ, लॉट्स ऑफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इन, इन सभी के बाद आपका क्या आएगा, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा इन सभी के बाद, और आपका वर्ब कैसा आएगा, सिंगुलर वर्ब आएगा। फिर वही चीज़ यहाँ पे रिपीट की गई है, इनके बाद आपका plural countable noun, plural verb. Simply याद रखिएगा कि मोस्ट हो गया, मोस्ट ऑफ हो गया, या अ लॉट ऑफ हो गया, या लॉट्स ऑफ हो गया, प्लेंटी, इन सभी के बाद आपका नाउन जो आता है वो सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन भी रहता है। तो जब सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन भी आएगा तो सिंगुलर वर्ब आएगा, और इसके साथ प्लूरल नाउन भी आता है तो प्लूरल वर्ब। मैं सिंपली याद रखेंगे इन सभी के बाद जो नाउन आते हैं वो सिंगुलर भी आते हैं और प्लूरल भी आते हैं, और उसी के अकॉर्डिंग हमको क्या रखना है, अपनी वर्ब रखनी है। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट रूल है the percentage of. The percentage of के बाद आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन भी आता है, प्लूरल अनकाउंटेबल नाउन भी आता है, बट हमारी एक चीज़ है यहाँ पे कि वर्ब जो आएगी वो सिंगुलर आएगी। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, द परसेंटेज ऑफ, इसके बाद आपका नाउन आपका कुछ भी आ सकता है। आपका परसेंटेज ऑफ जो है वो नाउन आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन भी आ सकता है या फिर प्लूरल काउंटेबल नाउन भी आ सकता है। तो लेकिन इसके साथ बस एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, इसके साथ जो वर्ब आएगी वो ऑलवेज क्या आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। ओके, मोर देन इंपॉर्टेंट है ये रूल, बहुत इंपॉर्टेंट है मोर देन वाला। मोर देन वन के बाद आपका सिंगुलर काउंटेबल नाउन आता है। ओके, सिंगुलर काउंटेबल नाउन मतलब बॉय, गर्ल, ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। ओके, बॉय का हम बॉयज़ बना सकते हैं, तो ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन है। तो मोर देन वन के बाद आपका क्या आएगा, सिंगुलर काउंटेबल नाउन आएगा, तो वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। मोर देन टू या थ्री या एटसेट्रा, इनके बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन आएगा तो प्लूरल वर्ब आएगा। सिंपली यहाँ पे देखिए मोर देन के बाद आपका वन देखिए, तो वन है तो ऑब्वियसली यहाँ पे सिंगुलर काउंटेबल नाउन आएगा। यहाँ पे टू की बात कर रहा है, थ्री की बात कर रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे प्लूरल नाउन आएगा तो प्लूरल वर्ब भी आएगा, है ना। तो ये ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट, मोर, मोर के बाद आपका प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है, उसके बाद देन प्लूरल वर्ब वन, ये सारी चीज़ें आपकी आती हैं मोर के बाद। अभी हम एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझेंगे कि मोर के बाद क्या आता है। तो मोर के बाद आपका प्लूरल काउंटेबल नाउन आएगा। जैसे हमने लिख दिया more, more than, one minute, more के बाद जो आपका है, जैसे हमने लिख दिया, इसका एग्जाम्पल समझेंगे, more, more pens, more pens than one, more pens than one, dash कर दिए, ओके, बॉट, बॉट। अब यहाँ पे क्या आया, मोर, ये मोर आ गया ना। उसके बाद क्या आ गया कि प्लूरल काउंटेबल, तो पेन्स आ गया कि नहीं आया, पेन सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, और पेन्स हो गया तो प्लूरल काउंटेबल नाउन हो गया। उसके बाद क्या आया है, देन आया, फिर है प्लूरल वर्ब, देन वन आया कि नहीं आया। उसके बाद आपको क्या लगाना है, यहाँ पे प्लूरल वर्ब का यूज़ करना है। मतलब यहाँ पे कह रहा है कि मोर के बाद आपको प्लूरल काउंटेबल नाउन करना है, फिर देन करना है, देन वन करना, तो देन वन भी आया, उसके बाद प्लूरल वर्ब इसके साथ आएगा, तो इसके साथ वर्ब क्या लगेगी, प्लूरल वर्ब लगेगी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वर हो जाएगा, या यहाँ पे आर हो जाएगा, मतलब प्लूरल वर्ब लगाना है। तो इस टाइप का ये चीज़ें आएंगी। मोर के बाद प्लूरल काउंटेबल, मोर के बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन आया है, फिर देन वन आया है, उसके बाद प्लूरल वर्ब आया है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं।
The plus adjective become plural noun plural verb. अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि the plus adjective become become मतलब कोई भी एडजेक्टिव में अगर दा लग गया तो वो क्या बन जाता है, नाउन बन जाता है। और कौन सा नाउन बन जाता है, प्लूरल नाउन बन जाता है। और उसके साथ वर्ब कैसी आती है, प्लूरल। जैसे हम रिच, जैसे हमने कह दिया रिच, तो रिच मीन्स क्या होता है, रिच मतलब धनी, है ना, धनी हो गया। अब इसके ये क्या है, रिच क्या है, एक एडजेक्टिव है, एक एडजेक्टिव है। अब इसके आगे हमने दा लगा दिया, अब ये क्या हो गया, अब दा रिच लग गया, यानी कि दा प्लस एडजेक्टिव दोनों क्या बन गए, प्लूरल नाउन, दा रिच हो गया। अब ये क्या हो गया, इसकी हिंदी मीनिंग अगर निकालेंगे तो धनी लोग हो गया, धनी वर्ग हो गया, पूरे धनी लोग की बात हो रही है, पूरे धनी समुदाय की बात हो रही है। दा रिच मतलब पूरे धनी लोग की बात हो रही है। अब ये क्या बन गया, ये इसका मतलब जॉनर क्या बन गया, ये एक नाउन हो गया। क्या नाउन हो गया, अभी वही चीज़ बता रहा है कि दा प्लस एडजेक्टिव, यहाँ पे दा है फिर एडजेक्टिव जुड़ गया तो क्या बन गया, प्लूरल नाउन बन गया। अब ये प्लूरल नाउन बन गया, अभी तक धनी था, अभी तक धनी लोग हो गए, अब इनके साथ वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल वर्ब आएगी। ओके, जैसे पुअर है, पुअर क्या है, एक एडजेक्टिव है, पुअर मीन्स क्या होता है, गरीब, एडजेक्टिव है, इसके पहले हमने दा लगा दिया, दा पुअर कर दिया। अब दा पुअर कर दिया तो गरीब लोग की बात हो गई, पूरे गरीब समुदाय की बात हो रही है, तो ये क्या बन गया, प्लूरल नाउन बन गया। और इसके साथ वर्ब कैसी आएगी, प्लूरल वर्ब आएगी। ओके, यही चीज़ यहाँ पे समझाया हुआ है। One or two, one or two के बाद हम क्या लाएंगे, प्लूरल काउंटेबल नाउन लाएंगे और इसके बाद प्लूरल वर्ब आएगा। ओके, नेक्स्ट है the majority, a majority, a minority plus of, मतलब द मेजॉर द मेजॉरिटी आ जाए या फिर अ मेजॉरिटी आ जाए या फिर अ माइनॉरिटी आ जाए और इसके बाद ऑफ आ जाए तो हम क्या लाएंगे, इसके बाद नाउन कैसा आएगा, प्लूरल काउंटेबल नाउन आएगा और वर्ब भी आपकी प्लूरल ही आएगी। ओके, अभी हम एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझेंगे। मेजॉरिटी और मिनॉरिटी वाला, माइनॉरिटी वाला। Noun plus preposition, noun plus preposition same noun तो सिंगुलर वर्ब। अब ये चीज़ तो आप लोग को पता ही होगा, आप लोग ने पढ़ा होगा कि नाउन प्लस प्रेपोजिशन ये चीज़ें कहाँ पे आती हैं। जैसे आपका बीच में नाउन हो गया प्लस आगे प्रेपोजिशन हो गया, फिर आपका प्रेपोजिशन हो गया और इसके बाद वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। कब ध्यान देना है कि ये जो नाउन है, वन मिनट, यहाँ पे कह रहा है नाउन एंड प्रेपोजिशन की बात कर रहा है ना, एक मिनट, जैसे यहाँ पे नाउन हो गया, सॉरी यहाँ पे प्रेपोजिशन हो गया और प्लस नाउन हो गया, मतलब बीच में प्रेपोजिशन हो गया, इधर नाउन इधर नाउन। तो अगर आप देख रहे हो कि बीच में प्रेपोजिशन आ रहा है, इधर भी नाउन आ रहा है, इधर भी नाउन आ रहा है, तो दोनों नाउन क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। अगर ये ये नाउन आपका सिंगुलर है तो ये भी नाउन आपका सिंगुलर होना चाहिए।
क्योंकि दोनों को सिंगुलर ही होना है, प्लूरल नहीं होना है। ये नाउन आपका सिंगुलर है तो दोनों का नाउन सिंगुलर होना चाहिए और इसके साथ वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। इस चीज़ को ध्यान देना है। जैसे एग्जाम्पल अगर देख ले, एग्जाम में से पूछ ले जाए, पूछ लिया जाएगा डेज आफ्टर डेज, तो यहाँ पे डे जो है ये नाउन है और आफ्टर क्या है, प्रेपोजिशन है, डे क्या है, नाउन है, तो प्रेपोजिशन नाउन प्रेपोजिशन नाउन, तो यहाँ पे दोनों ही नाउन बराबर होना चाहिए, दोनों नाउन सिंगुलर में होना चाहिए। तो यहाँ पे डेज नहीं होगा, डे होगा, डे आफ्टर डे हम बोलते हैं ना, डे आफ्टर डे बोलते हैं, डेज आफ्टर डे नहीं बोलते हैं, डे आफ्टर डे बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको बस वही बता रहा है ये जो रूल, रूल नंबर ट्वेंटी यही बात कह रहा है कि आपका बीच में प्रेपोजिशन होगा तो दोनों तरफ का नाउन सिंगुलर होना चाहिए और इसके साथ जो वर्ब आएगी वो सिंगुलर वर्ब आएगी। ओके, आगे है नथिंग बट एवरीथिंग बट, या नथिंग बट हो गया या एवरीथिंग बट हो गया, तो इसके साथ सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन भी आता है, प्लूरल काउंटेबल नाउन भी आता है, सिंगुलर काउंटेबल नाउन भी आता है, लेकिन वर्ब जो हमारी आएगी, वर्ब हमारी ओनली सिंगुलर वर्ब आएगी। मतलब नथिंग बट के बाद या एवरीथिंग बट के बाद आपका नाउन प्लूरल भी आ सकता है और सिंगुलर भी है, लेकिन वर्ब जो आएगी वो सिंगुलर वर्ब आएगी। और ये तो बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, वन ऑफ द, है ना, पढ़े हो, वन ऑफ द का वन ऑफ द के बाद हमेशा नाउन कैसा आता है, प्लूरल नाउन आता है या प्लूरल प्रोनाउन आता है, लेकिन वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर वर्ब आती है। ओके, वन ऑफ द जो रूल है, one of the, one of the के बाद प्लूरल नाउन या प्रोनाउन तो दोनों आते हैं ना, नाउन या प्रोनाउन आते हैं, और इसके साथ वर्ब कैसी आती है, सिंगुलर। बट इसमें एक रूल और है कि अगर आपका वन ऑफ द स्टार्ट हो रहा है और उसमें रिलेटिव प्रोनाउन आ गया है, तब हम क्या करेंगे, तो रिलेटिव प्रोनाउन से पहले जो नाउन होगा ना उसके अकॉर्डिंग अपनी वर्ब रखेंगे, तब वन ऑफ द की वहाँ पे वैल्यू ख़त्म हो जाती है। ओके, वन ऑफ द में अगर आपका रिलेटिव प्रोनाउन आ जा रहा है तो रिलेटिव प्रोनाउन से पहले, रिलेटिव प्रोनाउन का रूल क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन से पहले जो नाउन है उसी के अकॉर्डिंग वर्ब रखी जाती है, तब वहाँ पे वन ऑफ द का वो रूल खत्म हो जाता है कि सिंगुलर वर्ब आएगा। जो रिलेटिव प्रोनाउन से पहले जो नाउन प्रोनाउन रहेंगे उसी के अकॉर्डिंग हम अपनी वर्ब रखेंगे। अब आइए हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। ये सारा इसमें एग्जाम्पल दिया हुआ है, जो अभी अब तक हमने ये सारे स्ट्रक्चर पढ़े हैं ना, इसका यहाँ पे सारा एग्जाम्पल हम जल्दी जल्दी इसको देख लेते हैं। No work has been done, हमने पढ़ा था कि पढ़ा था ना कि नो के बाद आपका कैसा नाउन आना चाहिए, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आना चाहिए। तो वर्क क्या है, वर्क आपका एक सिंगुलर नाउन तो है जो कि अनकाउंटेबल है, हम वर्क्स नहीं बना सकते हैं। ओके, तो वर्क, तो यहाँ पे नो के बाद आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आया, तो इसके साथ वर्ब कैसी रखनी थी, सिंगुलर वर्ब रखनी, तो हैज़ बीन यहाँ पे सिंगुलर वर्ब है। सो ये सेंटेंस क्या है, सही है। यहाँ पे गलत कर देगा, नो वर्क कर देगा, हैव बीन कर देगा, जो कि ये गलत है। आगे रूल क्या था, नो पेन, नो पेन, यहाँ पे नो है, पेन क्या है, सिंगुलर काउंटेबल, ये भी रूल था ना कि नो के बाद सिंगुलर काउंटेबल नाउन भी आता है, तब भी हम अपनी वर्ब कैसे रखेंगे, सिंगुलर वर्ब रखेंगे। No pen was available, no pen were available, ये आपका गलत हो जाएगा।
ओके, तीसरा रूल क्या था? नो के बाद आप प्लूरल काउंटेबल नाउन। यहाँ पे पेन जो है ये पेन तो यहाँ पे सिंगुलर नाउन है और काउंटेबल भी है। पेन का हम पेन्स बना सकते हैं, इसका बहुवचन बना सकते हैं, उसी को बोलते हैं। मतलब काउंटेबल नाउन किसे बोलते हैं? उस नाउन का हम प्लूरल कर सकते हैं, उसी को बोलते हैं काउंटेबल नाउन। तो पेन का हम प्लूरल कर, कर सकते हैं, तो ये सिंगुलर काउंटेबल नाउन हो गया। अब यहाँ पे नो के साथ प्लूरल काउंटेबल नाउन जुड़ा हुआ है पेन्स, इसके साथ वर्ब कैसी आएगी ये हमको बताना है। वर्ब कैसी आएगी? वर्ब आपकी प्लूरल वर्ब आएगी। तो पेन्स लग गया तो इसके साथ ऑब्वियसली वर्ब कौन सी आएगी? प्लूरल आएगी, क्योंकि हमारा नाउन जो है वो प्लूरल है। ओके, तो इतना ध्यान दीजिएगा नो का। अब आता है लिटिल। दूसरा स्ट्रक्चर क्या था? Little a little the little वाला था ना। अब हम देखेंगे a little, a little, little, a little, the little के बाद क्या आना चाहिए? सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आना चाहिए। तो आ लिटिल के बाद देखिए वर्क जो है सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन है, तो इसके साथ वर्ब कौन सी आई है? सिंगुलर वर्ब आई है, इसलिए सेंटेंस सही है। आपके एग्जाम्पल से पूरा क्लियर हो जा रहा है, है ना, ज़्यादा समझाने की इसमें ज़रूरत नहीं है, पूरा ही क्लियर हो जा रहा है। नेक्स्ट क्या है? A little of. A little of के बाद भी क्या था कि आपका लिटिल ऑफ हो गया, आ लिटिल ऑफ हो गया या द लिटिल ऑफ हो गया, तो इसके बाद भी आप क्या लाएंगे? सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा और वर्ब कैसी आएगी? सिंगुलर वर्ब आएगी। तो यहाँ पे देखिए आ लिटिल ऑफ के बाद आपका क्या आया है? सिंगुलर अनकाउंटेबल। घी, घी क्या है? एक अनकाउंटेबल नाउन है ना, तो यहाँ पे ये घी क्या है? एक अनकाउंटेबल नाउन है। घी हो गया, वाटर हो गया, वर्क हो गया, आपका मनी हो गया, ये सारे अनकाउंटेबल नाउन में आते हैं। मतलब क्वांटिटी वाले जो चीज़ें होती हैं वो अनकाउंटेबल नाउन में ज़्यादातर आते हैं। तो आ लिटिल ऑफ के बाद सन, सॉरी यहाँ पे सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन, तो इसके साथ वर्ब कैसी आएगी? सिंगुलर वर्ब आएगी। आ लिटिल ऑफ हमने पढ़ा था ना, एक और रूल था, एक और रूल था कि आ लिटिल ऑफ या आ लिटिल हो गया, सॉरी लिटिल ऑफ हो गया, लिटिल ऑफ हो गया, द लिटिल ऑफ हो गया, इसके बाद क्या लाना है? इसके बाद अगर सब्जेक्ट इट आ रहा है या फिर दिस आ रहा है या फिर दैट आ रहा है या फिर एवरीथिंग आ रहा हो, तो हम वर्ब कैसी लाएंगे? सिंगुलर वर्ब लाएंगे। ये चीज़ बताया था ना। यहाँ पे देखिए आ लिटिल ऑफ, इसके बाद आपका वर्ब सब्जेक्ट कौन सा आ रहा है? इट। तो हमारी वर्ब कैसी आएगी? सिंगुलर आएगी। A little of it was describe, तो ये सही हो जाएगा। यहाँ पे आपका वर नहीं लगेगा, प्लूरल वर्ब नहीं लगेगा इट के साथ। वैसे भी हम इट के साथ प्लूरल नहीं लगाते हैं, आ लिटिल ऑफ। ओके, अगला रूल क्या था? मच। क्या था अगला रूल? मच या नॉट मच था, है ना। तो इसके बाद भी क्या लाना था? सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन लाना था। वन मिनट, जल्दी जल्दी करते हैं हम, बहुत सारे एग्जाम्पल हैं यहाँ पे। तो मच हो गया, ये रूल क्या था? मच, मट, मच हो गया या नॉट मच हो गया, इसके बाद भी आपका कौन सा नाउन आता? सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आया, आना चाहिए था, और वर्ब कैसी आनी चाहिए थी? सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए थी। तो मच के बाद आपका नाउन जो आया है वो सिंगुलर अनकाउंटेबल, मिल्क भी आपके अनकाउंटेबल नाउन में आता है, और वर्ब कैसी आई है? सिंगुलर वर्ब, तो यहाँ पे वर्ब सिंगुलर सही है, इसलिए ये सेंटेंस सही है। यहाँ पे ऐसे लगा के दे देगा मच मिल्क कर देगा और हैव बीन कर देगा, ये गलत हो जाएगा। ओके, अगला है not much of the money has been spent. तो नॉट मच के बाद भी क्या आना चाहिए था, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आया है तो सिंगुलर वर्ब आया, सेंटेंस सही है, क्योंकि मच हो गया या नॉट मच हो गया उसके बाद आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आता है और सिंगुलर वर्ब आता है। अब आते हैं one third. One third of the milk is yet to be sold, sold sorry sold. तो वन थर्ड पढ़े थे ना कि वन थर्ड ऑफ हो गया, टू थर्ड्स ऑफ हो गया, थ्री फोर्थ ऑफ हो गया, या रेस्ट ऑफ हो गया, क्वार्टर ऑफ हो गया, पार्ट ऑफ हो गया, टेन परसेंट ऑफ हो गया, ट्वेंटी परसेंट ऑफ हो गया। इन सभी के बाद क्या आना चाहिए, इन सभी के बाद आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन भी आता है, प्लूरल, प्लूरल काउंटेबल नाउन भी आता है, दोनों आते हैं। बट वर्ब जो होती है वो नाउन के अकॉर्डिंग ही रखी जाएगी। अगर प्लूरल आ रहे हैं तो प्लूरल वर्ब रखा जाएगा, सिंगुलर आ रहे हैं तो सिंगुलर वर्ब रखना चाहिए। तो one third of the milk, तो वन थर्ड के बाद देखिए नाउन क्या आया है, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आया है, है ना। तो इसके साथ वर्ब कैसी आनी चाहिए, सिंगुलर वर्ब, तो ये तो सही है। ऐसे लगा के दे देगा वन थर्ड ऑफ मिल्क, इसके साथ प्लूरल वर्ब लगा देगा, ये गलत हो जाएगा। Ten percent of the tea is useless, मतलब टी का जो टेन परसेंट है वो यूजलेस है। यहाँ पे परसेंट में बताया था ना, इन सभी के बाद भी आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल आया, तो यहाँ पे देखिए टेन परसेंट के बाद भी आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल आया है, तो वर्ब भी आपका, वर्ब भी आपका सिंगुलर ही होगा, प्लूरल नहीं होगा। ओके, आगे देखते हैं, three fourths of the book are ready. तो थ्री फोर्थ के बाद बोला गया था ना कि मतलब इन सभी के बाद प्लूरल काउंटेबल भी आता है, सिंगुलर काउंटेबल, लेकिन यहाँ पे थ्री फोर्थ के बाद आपका क्या दे दिया है, प्लूरल काउंटेबल नाउन दे दिया है। क्या दे दिया है, प्लूरल काउंटेबल, सॉरी, तो यहाँ पे three fourth of the books are ready, मतलब बुक का जो थ्री फोर्थ पार्ट है वो क्या है, रेडी है। तो यहाँ पे इसके बाद प्लूरल काउंटेबल नाउन दे दिया है, और जब प्लूरल ही है तो वर्ब भी हमारी कैसी होनी चाहिए, प्लूरल होनी चाहिए। यहाँ पे three fourth of the book ये नहीं देखना है कि सिंगुलर वर्ब होगा, इसके साथ प्लूरल काउंटेबल नाउन आया तो प्लूरल वर्ब ही होगा। Forty percent of the students have passed, यहाँ पे कह रहा है forty percent of the students has passed. तो यहाँ पे देखिए अब दोनों में गलत सही क्या है, दोनों यहाँ पे कह रहा था कि इन सभी के बाद आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा तो सिंगुलर वर्ब आएगा, प्लूरल काउंटेबल नाउन आएगा तो प्लूरल वर्ब आएगा। तो यहाँ पे देखिए forty forty percent of the students इसके साथ प्लूरल काउंटेबल नाउन आया है तो प्लूरल वर्ब भी आना चाहिए, इसलिए ये सेंटेंस करेक्ट है और ये आपका गलत हो जाएगा। इसके साथ तो आया तो है प्लूरल काउंटेबल, लेकिन वर्ब गलत कर दिया तो ये गलत हो जाएगा, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। ओके, आगे है some coffee is available here.
यहाँ पे क्या कह रहा है कि सम हो गया, हम पढ़े थे ना कि सम हो गया आपका, या फिर सम ऑफ हो गया, इनके बाद भी आपको सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा या प्लूरल काउंटेबल, इनके बाद भी आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा, सिंगुलर वर्ब आएगा और प्लूरल काउंटेबल नाउन आएगा और प्लूरल वर्ब आएगा इनके बाद भी। जैसे आपका हो गया मोस्ट हो गया, मोस्ट ऑफ हो गया, सम हो गया, सम ऑफ हो गया, हाफ हो गया, हाफ ऑफ हो गया, एनफ हो गया, एनफ ऑफ हो गया, नॉट एनफ हो गया, प्लेंटी ऑफ हो गया या अ लॉट ऑफ हो गया, लॉट्स ऑफ हो गया। इनके बाद आपका सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आएगा और प्लूरल काउंटेबल नाउन दोनों आ सकते हैं और अपनी वर्ब तो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही हम रखेंगे। तो some coffee is available here, तो यहाँ पे सम के बाद हमारा सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन आया तो सिंगुलर वर्ब सही है। यहाँ पे सिंगुलर अनकाउंटेबल आर लगा देगा, ये गलत हो जाएगा। हाफ ऑफ द लैंड, तो लैंड क्या है, एक सिंगुलर अनकाउंटेबल, हाफ ऑफ के बाद देखिए यहाँ पे सिंगुलर अनकाउंटेबल यूज़ किया गया है तो इसके साथ वर्ब भी कौन सी आएगी, सिंगुलर वर्ब आएगी। यहाँ पे प्लूरल कर देगा, ये गलत हो जाएगा। Okay, half of the mangoes were rotten, तो यहाँ पे देखिए मैंगोज क्या कर दिया है, यहाँ पे प्लूरल काउंटेबल नाउन बना के बताया है कि half of the mangoes were rotten, तो यहाँ पे आपका जब प्लूरल काउंटेबल नाउन आ गया तो प्लूरल वर्ब ये सही हो जाएगा। ओके, यहाँ पे भी, यहाँ पे ये गलत हो जाएगा। लेकिन half of the mango was rotten, यहाँ मैंगो का प्रयोग सिंगुलर काउंटेबल नाउन के रूप में हुआ है, अर्थात मैंगो ऐसा सिंगुलर काउंटेबल नाउन है जिसका क्वांटिटी संभव है, इसके साथ सिंगुलर वर्ब का भी प्रयोग होगा। ठीक है, बस इतना ही रहने देते हैं, बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ओके, आप वो स्ट्रक्चर ज़रूर याद कर लीजिएगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जा रही है, हम इतना ही पढ़ेंगे। ओके, यहाँ पे कह रहा है हाफ ऑफ द मैंगोस, ये प्लूरल काउंटेबल नाउन है तो इसके साथ प्लूरल वर्ब है, लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ मैंगो का प्रयोग सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के रूप में हुआ है। सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन मतलब ऐसा मैंगो को हम काउंट नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पे यूज़ हुआ है, अनकाउंटेबल नाउन के रूप में हुआ है यहाँ पे। Okay, half of the mango was rotten, यहाँ पे तो वर लगा दिया है, बट यहाँ पे जो यूज़ हुआ है half of the mango was rotten कर दिया है ना, तो ये जो मैंगो है ये बात कर रहा है कि ये सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के रूप में हुआ है। मैंगो ऐसा सिंगुलर काउंटेबल नाउन है जिसका क्वांटिटी संभव है, अतः इसके साथ सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा, यहाँ पे बता दिया है। ओके, बस इतना रहने देते हैं, बाकी हम नेक्स्ट जो प्रैक्टिस सेट है इसके एग्जाम्पल है और भी रूल है वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जा रही है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं हम और भी रूल के साथ, अच्छे अच्छे रूल के साथ जो भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। subject verb agreement ये सारा सिंटेक्स में आ रहा है, subject verb agreement ये सारा ही सिंटेक्स में आ रहा है, और ये सारा ही आप पढ़ रहे होंगे ना तो आपको लग रहा होगा कि ये सारा ही इंपॉर्टेंट है, ये यहीं से तो आपके क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, है ना, यहाँ से भी क्वेश्चन ज़रूर आते हैं। ओके, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इसका पीडीएफ चाहिए तो Hina English Classes टेलीग्राम पे Hina English Classes से ज्वाइन हो सकते हैं। Okay, thank you, thank you for watching.